Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं athletic track event से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ जो आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चंस को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, एक भी क्वेश्चन स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। एंड Physical Education के सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है और हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQ क्वेश्चन पर बनाए गए हैं एंड चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी कराए गए हैं। तो चलिए चलते हैं आज के अपने क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों क्वेश्चन है कि 100 मीटर दौड़ की ऑन योर मार्क और सेट कमांड के बाद अगर कोई धावक दूसरे धावक को व्यवधान पहुंचा रहा है तो निर्णय क्या होगा? तो क्या निर्णय होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ए एंड बी दोनों, यानी कि स्टार्टर स्टार्ट रोक देगा और रेफरी एक चेतावनी देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ऑन योर मार्क और सेट कमांड होने के बावजूद धावक सेट पोजीशन में न आया हो या धावक ने बिना किसी वजह बैठे हुए या खड़े होकर अपना हाथ उठा लिया हो तो निर्णय क्या होगा? तो इसमें भी निर्णय होगा स्टार्टर स्टार्ट रोक देगा और रेफरी एक चेतावनी देगा। Option number D A and B दोनों होगा। नेक्स्ट दोस्तों, गलत स्टार्ट यानी फॉल्स स्टार्ट देखने के लिए स्टार्टर के निर्णय के अलावा किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो यह फॉल्स स्टार्ट कंट्रोल अपरेटस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है चार गुणे सौ मीटर रिले तथा चार गुणे चार सौ मीटर रिले दौड़ के संबंध में क्या गलत है? ऑप्शन ए है किसी टीम द्वारा गलत स्टार्ट लेने पर एक चेतावनी तथा पीला प्लस ला काला कार्ड दिखाया जाता है, ये सही है। बी है आपका दूसरी बार गलत स्टार्ट होने पर किसी भी टीम को अयोग्य करार दे दिया जाएगा, ये भी सही है। एंड सी है टीम के चौथे धावक को एंकर रनर कहा जाता है, ये भी सही है। एंड डी है लाइन की प्रतिबद्धता नहीं होती, तो होती है, यहाँ ऑप्शन नंबर डी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, दौड़ की 100 मीटर से लेकर 10,000 मीटर तक की स्पर्धा में धावकों की संख्या अधिक हो तो दौड़ कैसे आयोजित की जाती है? तो हिट्स कराई जाती है। कैसे आयोजित की कराई जाती है? हिट्स कराई जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों, 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर दौड़ व 100 मीटर, 110 मीटर और 400 मीटर हर्डल यानी बाधा दौड़ में हिट्स कब दी जाती है? तो कब दी जाती है इन दौड़ों में? जब खिलाड़ियों की संख्या 8 से अधिक हो तब।
नेक्स्ट है 800 मीटर दौड़ एंड चार गुणे सौ मीटर तथा चार गुणे चार सौ मीटर रिले दौड़ में हिट्स कब दी जाती है? तो इसमें भी हिट्स जो है खिलाड़ियों की संख्या आठ से अधिक होने पर दी जाती है। नेक्स्ट है 1500 मीटर 2000 मीटर यानी 1500 मीटर दौड़ और 2000 मीटर स्टीपल चेज तथा 3000 मीटर स्टीपल चेज में खिलाड़ियों के कितनी संख्या से अधिक होने पर हिट्स दी जाती है? तो यहाँ पे आपका 15 से अधिक होने पर हिट्स दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट है 5000 मीटर की दौड़ में हिट्स कब दी जाती है? तो इसमें जब खिलाड़ियों की संख्या 19 से अधिक होता है तब दी जाती है। नेक्स्ट है दोस्तों 10,000 मीटर की दौड़ में खिलाड़ियों की संख्या अधिक से अधिक कितनी हो जिससे कि सीधे फाइनल में फाइनल हो सके? तो 27 अधिक से अधिक होगी तब। नेक्स्ट है 200 मीटर की दौड़ में अगर खिलाड़ियों की संख्या 12 हो तो कितनी हिट्स होगी? तो इसमें दो हिट्स होगी। नेक्स्ट है दोस्तों 400 मीटर की दौड़ में खिलाड़ियों की संख्या 15 हो तो दो हिट्स होंगी। बताइए पहली और दूसरी हिट्स में क्रमशः कितने खिलाड़ी होंगे? तो दोस्तों एक हिट्स में आठ खिलाड़ी होंगे तो आठ दूना सोलह यानी कि पंद्रह ही है, सोलह नहीं पूर रहा है, तो इसमें एक में आठ होंगे एक हिट्स में और दूसरे हिट्स में सात होंगे। ठीक है, यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, आठ और सात। प्रथम हिट्स में आठ और दूसरे हिट्स में सात। नेक्स्ट है दोस्तों सौ मीटर बाधा दौड़ में अगर खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह हो तो तो दो हिट्स आयोजित की जाएगी। बताइए फाइनल के लिए खिलाड़ियों का चयन कैसे किया जाएगा? तो फाइनल के लिए कैसे चयन किया जाएगा दोस्तों? दोनों हिट्स के प्रथम तीन तथा अच्छा समय देने वाले प्रथम दो खिलाड़ी को लिया जाएगा, चयन किया जाएगा। नेक्स्ट है सौ मीटर की दौड़ में खिलाड़ियों की संख्या सत्ताईस हो तो पहले राउंड में कितनी हिट्स होगी और प्रत्येक हिट्स में क्रमशः कितने खिलाड़ी होंगे दौड़ेंगे? तो पहले राउंड में दोस्तों चार हिट्स होंगी, यानी कि आप चार बराबर भागों में बांटेंगे, आठ त्रिक चौबीस, ठीक है, तो पर भी बढ़ जा रहा है, यानी कि चार हिट्स होंगी। आठ बराबर भागों में हम बांट रहे हैं तो चौबीस ही आ रहा है, तीन बच जा रहा है, तो कितनी हिट्स होंगे? तो यहाँ पे चार हिट्स होंगी, यानी कि सात सात खिलाड़ी के तीन हिट्स और चौथा हिट्स छह खिलाड़ी का होगा। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों वह कितने मीटर की दौड़ होती है जिसमें हिट्स में प्रथम राउंड होने के पश्चात सीधे फाइनल राउंड होता है? तो इसमें दस हजार मीटर में ऐसा होता है।
नेक्स्ट है 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर और 800 मीटर की दौड़ में अगर खिलाड़ियों की संख्या अधिक हो तो राउंड्स तथा हिट्स के अंतर्गत अगले राउंड के लिए खिलाड़ियों की संख्या निम्न में से किसके गुणनफल के बराबर होगी? तो आठ के गुणनफल के बराबर होगी। ठीक है। नेक्स्ट है, अगर पहले राउंड की हिट्स में फाइनल के लिए आठ धावकों का चयन किया जाता है तो सबसे तेज धावक को कौन सी लेन दी जाती है? तो सबसे तेज धावक को तीसरा लेन दी जाती है। अगर दूसरे राउंड में तीन हिट्स होनी हो तो उनमें पहली हिट्स कौन सी होगी? तो जिसमें सबसे तेज धावक होंगे वही पहले हिट्स में रहेंगे। नेक्स्ट है, उसेन बोल्ट ने अभी तक 100 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में किस ट्रैक की किस लेन में जीता है? तो उन्होंने हमेशा सातवीं लेन, ट्रैक के सातवीं लेन में जीता है। तो दोस्तों ये था एथलेटिक्स से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। जैसा कि छह सात वीडियोज में मिला करके आपका एथलेटिक्स से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो गए हैं। इससे बाहर कोई क्वेश्चंस नहीं आ सकता, जो भी आएगा एक आध क्वेश्चन करंट से आ सकता है, लेकिन अगर कहीं से न पूछकर इधर से पूछेगा तो इससे रिलेटेड नियम कानून नियम से जो पूछता है इससे बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आएंगे। तो एथलेटिक्स दोस्तों पूरा होता है। अब नेक्स्ट वीडियो से आपका शुरुआत होगा Sports measurement, यानी कि जितने खेल हैं उनके सभी मेजरमेंट्स रूल्स से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। तो दोस्तों बेहतरीन तैयारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।